जीवन में सब्र का महत्व यह कहानी बहुत ही पुरानी है उस समय महात्मा गौतम बुध पुरे भारतवर्ष में घुम घुम कर बौत धर्म की शिक्षाओं का प्रसार कर रहे थे धर्म प्रचार के सिलसिले में वे अपने कुछ अनुयाईयों के साथ एक गाउं में घुम रहे थे काफी देर तक ब्रमन करते रहने से उन्हें बहुत प्यास लग गई थी प्यास बढ़ता देख उन्होंने एक शिश्य को पास के गाउं से पानी लाने के लिए कहा शिश्य जब गाउं में पहुचा तो उसने देखा कि वहां एक छोटी सी नदी बह रही है जिसमें काफी लोग अपने वस्तर साफ कर रहे थे और कई अपने गायों को नहला रहे थे इस कारण नदी का पानी काफी गंदा हो गया था शिश्य को नदी के पानी का ये हाल देख लगा कि गुरू जी के लिए यह गंदा पानी ले जाना उचित नहीं होगा इस तरह वह बिना पानी के ही वापस आ गया लेकिन इधर गुरू जी का तो प्यास से गला सुखा जा रहा था इसलिए पुनह उन्होंने पानी लाने के लिए दूसरे शिश्य को भेजा इस बार वह शिश्य उनके लिए मटके में पानी भर कर लाया यह देख महात्मा बुद्ध थोड़ा आश्चर्य चकेत हुए उन्होंने शिश्य से पूछा गाओं में बहने वाली नदी का पानी तो गंदा था फिर ये पानी कहां से लाए शिश्य बोला हा गुरू जी उस नदी का जल सही में बहुत गंदा था परंतु जब सभी अपना कार्य खत्म करके चले गए तब मैंने कुछ देर वहां ठहर कर पानी में मिली मिट्टी के नदी के तब लब में बैठने का इंतजार किया जब मिट्टी नीचे बैठ गई तो पानी साफ हो गया वही पानी लाया हूँ महात्मा बुध शिष्य का यह उत्तर सुनकर बहुत खुश हुए तथा अन्य शिष्यों को एक शिक्षा दी की हमारा जीवन भी नदी के जल जैसा ही है जीवन में अच्छे कर्म करते रहने से यह हमेशा शुद्ध बना रहता है परंतु अनेको बार जीवन में ऐसे भी क्षान आते है जब हमारा जीवन दुख और समस्याओं से घिर जाता है ऐसी अवस्था में जीवन समान यह पानी भी गंदा लगने लगता है मित्रों इसलिए हमें जीवन में दुख और बुराईयों को देखकर अपना साहस नहीं खोना चाहिए और धैर्य रखना चाहिए गंद की समान यह समस्याओं स्वयम ही धीरे-धीरे खत्म हो जाती है दोस्तों अगर यह कहानी आपको अच्छी लगी तो खृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए